नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. South African rivers में पाया जाने वाला सैंडफिश का पॉपुलेशन पिछले कुछ सालों से हद से ज्यादा डिक्लाइन हुआ है। आज इस वीडियो में SOUTH AFRICA SANDFISH के बारे में बेसिक डिटेल्स समझने की कोशिश करेंगे, साउथ अफ्रीकन रिवर सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे, इनके पॉपुलेशन इतना ज़्यादा डिक्लाइन होने का मेजर रीजंस क्या-क्या है वो हम देखेंगे, SOUTH AFRICA की तरफ से इस सैंडफिश पॉपुलेशन को कंसर्व करने के लिए क्या-क्या मेजर्स अडोप्ट किया है वो चेक करेंगे। ये सबके अलावा ये जो सैंडफिश है वो एक अम्ब्रेला स्पीशीज है। अब अम्ब्रेला स्पीशीज मतलब क्या होता है वो भी हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों, एक टाइम तक SOUTH AFRICA का Doring and Olifants river systems में सैंडफिश के पॉपुलेशन बहुत थे, पर रिसेंट कुछ ईयर्स में ओलिफेंट्स रिवर सिस्टम में तो ये कंप्लीटली डिसअपियर हुआ है और डोरिंग रिवर सिस्टम में पॉपुलेशन हद से ज्यादा डिक्लाइन हुआ है। वैसे ये जो सैंडफिश है एक माइग्रेटरी फ्रेश वाटर फिश है जो आपको केवल SOUTH AFRICA में देखने को मिलेगा और इनका जो लेंथ है मैक्सिमम आधा मीटर तक होता है। अब ये फोटो देखिए आप, इनका जो माउथ पोर्शन है ये नीचे की तरफ है, जिसका उपयोग पत्थर से आल्गे को चरने और रिवर बेड पर कीचड़ और रेत में पीसने के लिए किया जाता है। और ये जो सैंडफिश है ये SOUTH AFRICA का डोरिंग रिवर सिस्टम को एकदम क्लीन रखने में मदद करते हैं। अब दोस्तों ये मैप देखिए, Doring and Olifants river system का लोकेशन एक बार मैं आपको दिखा देता हूं। उससे पहले SOUTH AFRICA का मैप एक बार देखिए। SOUTH AFRICA का लोकेशन आप सबको मालूम होगा, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का सदर्न मोस्ट पोर्शन में आता है SOUTH AFRICA। SOUTH AFRICA का वेस्टर्न साइड में अटलांटिक ओशन है, सदर्न एंड ईस्टर्न साइड में इंडियन ओशन है। कितने कंट्रीज के साथ SOUTH AFRICA अपने बॉर्डर्स शेयर करता है? Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, Swaziland and Lesotho. अब ये जो स्वाजीलैंड है इस कंट्री का आज का नाम एस्वातिनी है, चेंज किया है। लेसोतो जो है it is completely surrounded by SOUTH AFRICA। SOUTH AFRICA का तीन कैपिटल सिटीज है दोस्तों, एक प्रिटोरिया जो एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, दूसरा केप टाउन जो लेजिस्लेटिव कैपिटल है, तीसरा ब्लॉमफोंटेन जो जुडिशियल कैपिटल है। वैसे SOUTH AFRICA का मेजर रिवर्स है दोस्तों Orange river, Vaal river and Tugela river. Kalahari desert भी ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कलाहारी डेसर्ट वैसे केवल SOUTH AFRICA में नहीं है, SOUTH AFRICA के अलावा नमीबिया एंड बोट्सवाना में भी स्प्रेड है। अब दोस्तों ये मैप देखिए, Doring and Olifants river system जिनके बारे में हम बात कर रहे थे, उनका location south western portion of SOUTH AFRICA में इधर आपको दिख रहा है दोस्तों Olifants and Doring river system. अब दोस्तों वापस टॉपिक पर आते हैं। सैंडफिश जो है they act as an umbrella species. अब ये अम्ब्रेला स्पीशीज का मतलब क्या होता है?
अम्ब्रेला स्पीशीज मतलब ऐसे स्पीशीज है जिन्हें प्रोटेक्ट करने से कई और स्पीशीज का प्रोटेक्शन ऑटोमेटिकली हो जाएगा। बेसिकली वो स्पीशीज एज एन अम्ब्रेला काम करेंगे, उसके नीचे कई और ऑर्गेनिजम्स आएंगे, इसलिए ये अम्ब्रेला टर्म दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल टाइगर एक अम्ब्रेला स्पीशीज है। देखिए टाइगर को प्रोटेक्ट करने का मतलब है टाइगर का जो हैबिटेट है उसे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि टाइगर जो है एक बहुत बड़ा एरिया में टहलते हैं, है कि नहीं? तो वो पूरा एरिया को प्रोटेक्ट करने का मतलब हो गया वो पूरे एरिया में जितने और स्पीशीज आता है उसे भी प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। तो टाइगर प्रोटेक्शन मतलब उसके नीचे कई और स्पीशीज का प्रोटेक्शन ऑटोमेटिकली हो गया। ऐसे जो स्पीशीज है जिन्हें प्रोटेक्ट करने से कई सारे और स्पीशीज का प्रोटेक्शन ऑटोमेटिकली हो जाता है, उसे आप अम्ब्रेला स्पीशीज बोल सकते हो। ये जो सैंडफिश है वो भी एक अम्ब्रेला स्पीशीज है, क्योंकि सैंडफिश का जो हैबिटेट है वो बहुत बड़ा है। सैंडफिश को अगर प्रोटेक्ट करना है तो आपको पूरा जो डोरिंग ओलिफेंट्स रिवर सिस्टम है उसे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। तो वो जो रिवर सिस्टम में जितने और अक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स है वो पूरे ऑटोमेटिकली प्रोटेक्टेड रहेगा। इधर कुछ एग्जाम्पल्स भी दिया हुआ है दोस्तों अम्ब्रेला स्पीशीज का। वैसे दोस्तों अम्ब्रेला स्पीशीज में बहुत स्पीशीज आएंगे। कुछ एग्जाम्पल्स है red wolf, coho salmon, spotted owl, giant panda, spectacled bear, bay checker spot butterfly, jaguar, right whale, grizzly bear etcetera etcetera. वैसे जो लायन, टाइगर, ये सारे अम्ब्रेला स्पीशीज में आते हैं। अब दोस्तों थ्रेट्स एसोसिएटेड विद देम, देखिए अनफॉर्चुनेटली इनके जो माइग्रेटरी लाइफ साइकिल है वो इनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल बना देते हैं दोस्तों, क्योंकि इतने एरिया में ये माइग्रेट करते हैं ना जहां पे ऑलरेडी ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से काफी सारे इंपैक्ट हो चुका है। जैसे मैंने आपको पहले बोला, एक टाइम पर Olifants and Doring river systems में सैंडफिश के पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थे, पर रिसेंट कुछ ईयर्स में इनके पॉपुलेशन बहुत ज्यादा कम हुआ है। और एक रिवर के बारे में इधर बता रहे हैं दोस्तों, ओरलोग्सक्लूफ रिवर 2013 एंड 2018 के बीच में इस रिवर में एक सर्वे हुआ सैंडफिश के पॉपुलेशन देखने के लिए, और रिजल्ट काफी शॉकिंग थे। 92.6% ऑफ पॉपुलेशन डिक्लाइन हो चुका था 2018 तक। तो ये पॉपुलेशन डिक्लाइन का मेजर रीजंस क्या-क्या है? एक तो catastrophic unseasonal flows due to climate change. Climate change की वजह से आजकल रिवर्स में अनसीजनल फ्लो होता है। मेरा कहने का मतलब है दोस्तों, रेनी सीजन में बहुत ज्यादा पानी रहेगा, फ्लड्स आएगा, जब समर सीजन आएगा पानी पूरा ड्राई अप हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशंस में सैंडफिश जैसे स्पीशीज सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। और एक प्रॉब्लम था दोस्तों, दो नॉन नेटिव फिश स्पीशीज के कारण, black bass and blue gill sunfish. अब ये दोनों इन्वेसिव स्पीशीज आप बोल सकते हो। इन्वेसिव स्पीशीज का मतलब क्या होता है? ऐसे स्पीशीज जो बाहर से आके उधर के एंडेमिक स्पीशीज को डिस्ट्रॉय करते हैं। अब ये जो black bass and blue gill sunfish जो है दोस्तों, ये सैंडफिश को खाते हैं। बेसिकली जो छोटे-छोटे सैंडफिश होते हैं ना, उसे खाते हैं। अब देखिए दोस्तों, कोई भी एक स्पीशीज का जब यंग मेंबर्स खत्म हो जाएंगे तब धीरे-धीरे वो स्पीशीज का extinction शुरू होगा। तो वही हुआ है दोस्तों सैंडफिश के साथ।
तो कुल मिला के आप बोल सकते हो दोस्तों, इनके पॉपुलेशन डिक्लाइन होने का मेजर रीजन है एक तो non native fishes like bluegill sunfish and black sea bass, दूसरा construction of dams that block upstream spawning migration. देखिए मैंने आपको पहले ही बताया ये जो सैंडफिश है ये माइग्रेटरी फिश है। अब माता तो दोस्तों फाइनली SOUTH AFRICA में सैंडफिश को प्रोटेक्ट एंड कंजर्व करने के लिए क्या-क्या एक्टिविटीज हुआ, तो ये सैंडफिश सैंक्चुरीज में इन्होंने छोटे-छोटे सैंडफिश के जो बच्चे हैं उन्हें पाला और तब तक उन्हें प्रोटेक्ट किया जब तक उनका साइज 20 सेंटीमीटर तक नहीं हुआ। अब देखिए 20 सेंटीमीटर के नीचे जब इनका साइज रहता है ना, तब दूसरे फिश स्पीशीज आके उन्हें खाने का चांस है। तो 20 सेंटीमीटर के ऊपर होने से फिर कोई टेंशन नहीं है। तो जैसे 20 सेंटीमीटर का ऊपर इनका साइज हुआ तब उन्हें वापस रिवर में छोड़ा। तो ये प्रोजेक्ट एक अनयूजुअल पार्टनरिंग था। बेसिकली डायरेक्टली लैंड ओनर्स के साथ इन्होंने कोलैबोरेट किया जो डायरेक्टली रिवर्स को इन्फ्लुएंस करते हैं। वैसे ये लैंड ओनर्स इनको बहुत मदद किया, रेस्क्यूड सैंडफिश को ट्रांसपोर्ट करने में मदद किया, जितने साइंटिस्ट उधर आए रिवर मॉनिटरिंग के लिए उनको मदद किया, उनको अकोमोडेशन प्रोवाइड किया। तो बेसिकली आप बोल सकते हो ये जो सेव सैंडफिश प्रोजेक्ट में जितने लैंड ओनर्स है ना, जिन्होंने सैंडफिश सैंक्चुरीज वगैरह बनाया था, उन्होंने बहुत मदद किया। तो पिछले कुछ सालों से हजारों सैंडफिश को इस तरह सक्सेसफुली रियर किया है दोस्तों सैंडफिश सैंक्चुरीज में। तो इनके जो पॉपुलेशन है अब इंक्रीज होने का चांसेस है। Over 1200 nursery reared sandfish have been released back into the wild. देखिए अब तक 1200 नर्सरी रियर्ड सैंडफिश को रिवर्स में रिलीज किया है। ये सबके अलावा सेविंग सैंडफिश प्रोजेक्ट एक अवेयरनेस क्रिएट किया है कि रिवर कंजर्वेशन कितना इंपॉर्टेंट है और ये विविध भूमि उपयोगकर्ताओं के समुदाय के लिए एक रैली बिंदु के रूप में कार्य करता है जो एक साझा लक्ष्य साझा करते हैं, सभी के लाभ के लिए प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना। फाइनली दोस्तों, जिस सैंडफिश के बारे में हमने अभी तक बात किया, इसका एक्चुअल नेम है Clanwilliam sandfish, South African sandfish भी आप बोल सकते हो। इनका International Union of Conservation of Nature का कंजर्वेशन स्टेटस है एंडेंजर्ड। साइंटिफिक क्लासिफिकेशन पूरा इधर लिखा हुआ है दोस्तों, this is not so important. पर इसका जो बाइनोमियल नेम है वो है लैबियो सीबरी। और एक इंपॉर्टेंट चीज बताना था दोस्तों, International Union of Conservation of Nature का कंजर्वेशन स्टेटस में तीन मेजर कैटेगरीज है, एक्सटिंक्ट, थ्रेटेंड, लीस्ट कंसर्न। अब ये तीनों कैटेगरी के नीचे अलग-अलग सब डिविजन है, जैसे कि extinct, extinct in the wild, critically endangered, endangered, vulnerable, near threatened and least concern. और दो कैटेगरी से दोस्तों वो है data deficient and not evaluated. ये थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा, आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकता है। अब इसमें थ्रेटेंड के नीचे तीन कैटेगरी से, ये भी ध्यान दीजिएगा, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, वल्नरेबल, ये तीनों जो है थ्रेटेंड कैटेगरी में आता है।
तो दोस्तों that's the end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.